जैसे पहला सवाल दे रखा है eight raise to the power two k और plus five raise to the power two k का एक फैक्टर होगा जहां n एक ऑड नंबर है। देखिए समझिए थोड़ा सा, पहली बात मैं आपके साथ जो कर रहा हूँ, n n is equal to eight raise to the power two k, eight raise to the power two k plus five raise to the power two k. बोलो यहाँ पर ये जो n दे रखा है ये कैसा नंबर है? यहाँ पर k एक ऑड नंबर है। इसने दे रखा है कि जो k है ना, k is an odd number, विषम संख्या है, तो कहता है ये किससे डिविजिबल होगा। एक तो ये है कि आप यहाँ पर सब्स्टिट्यूशन मेथड का यूज़ करिए। छोटू यादव गुड इवनिंग भाई, यहाँ पर आप सब्स्टिट्यूशन मेथड का यूज़ कर लीजिए। अगर आप सब्स्टिट्यूशन मेथड का यूज़ करेंगे तो एक काम कर लीजिए, k की वैल्यू आप वन पुट कर दीजिए। जैसे k की वैल्यू आप वन पुट करेंगे, n की वैल्यू आपको मिलेगी एट की पावर टू इंटू वन और प्लस फाइव की पावर टू इंटू वन। ये हो जाएगा एट की पावर टू इंटू वन कितना हो गया भाई सिक्सटी फोर और प्लस पाँच की पावर दो कितना हुआ पच्चीस। यहाँ पर मैंने लिख दिया सिक्सटी फोर और प्लस ट्वेंटी फाइव, सिक्सटी फोर और ट्वेंटी फाइव को जोड़ दीजिए कितना मिल जाएगा एट्टी नाइन। बोलो और कोई ऑप्शन आपको दिख रहा है क्या? आप बोलेंगे नहीं, तो सिंपली आप बोल सकते हैं option number D is correct for this question.